हेलो एंड welcome, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल GYANISTA पे। GYANISTA पेश करते हैं MONDAY motivational stories। तो हर सोमवार को सुनिए और देखिए motivational stories। तो देखिए क्या है आज की motivational स्टोरी में कुछ खास। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल GYANISTA को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, आज की कहानी है एक बड़े से शहर के एक बाप और एक बेटे की। बाप अपने बेटे की गलत आदतों से परेशान हो जाता है। वो कई बार अपने बेटों को कहता है कि देखो बेटा, अपनी आदतों को सुधार लो, इन्हें छोड़ दो, लेकिन बेटा नहीं मानता है। तो अचानक ही एक दिन उस बाप को उसकी मौसी सलाह देती है कि शहर के नज़दीकी पार्क में एक महात्मा जी आए हुए हैं, उस महात्मा जी से आपको मिलना चाहिए ताकि वह आपके बच्चे को सुधार सके। दोनों बाप और बेटे महात्मा जी से मिलने पार्क में जाते हैं और कहते हैं, मेरा बेटा गलत संगति और गलत आदतों को छोड़ नहीं रहा है, आप इसे कुछ उपदेश दे। तो वह महात्मा जी उस बेटे को और बाप को दो दिन बाद पार्क में बुलाने को कहते हैं कि आप दो दिन बाद पार्क में आइए, मैं इसे ज्ञान दूंगा, मैं इसे उपदेश दूंगा। दो दिन बाद वह बेटा पार्क में आता है और उसे वह महात्मा जी समझाते हैं कि देखो बेटा, तुम्हें इस पार्क में बहुत से पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं, इनमें से तुम पौधों को बहुत जल्द उखाड़ सकते हो, पर पेड़ों को उखाड़ने में तुम्हें समय लगेगा। ठीक उसी तरह गलत आदतें भी उस छोटी-छोटी पौधों की तरह है, पर जब ये बढ़ जाएगी, जब तुम्हें इन्हें आदत लग जाएगी, तो इन पेड़ों की तरह ही तुम इसे उखाड़ नहीं सकते। तो वह बात उस बेटे को समझ में आ जाती है। बेटा अपने बाप के पास वापस आता और कहता है, पिताजी मुझे अब इस चीज़ का ज्ञान हो गया है कि जब आदतें छोटी हो और गलत हो तो उन्हें तुरंत ही बंद कर देना चाहिए, बजाय उनका इंतज़ार किए। तो दोस्तों, इससे हमें यही कहानी और शिक्षा मिलती है, हमारी कोई गलत आदत है तो हमें जल्द ही छोड़ देना चाहिए, समय पर छोड़ देना चाहिए। तो दोस्तों, हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।